नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ How to make time delay in python language Python language में time delay कैसे करते हैं यह हम इस वीडियो में जानेंगे इसके लिए हमें एक module import करना पड़ेगा time Time module क्या करता है वो हमको option देता है कि हम उसमें किसी चीज को delay करना चाहते है तो time delay हम use कर सकते है उसके function के साथ जो कि है sleep function ठीक है तो यहाँ पे मैंने code लिख लिए है हम एक while loop लिख रहे हैं उसमें हमने print statement लगाया है जिसमें हम लिख रहे हैं तीकि इस तर इसे हम time delay करेंगे देख सकते हैं आप time.sleep करके मैं function को call कर रहा हूँ दो second के लिए यह बीच में लिखा होता है यह time होता है जितना भी आपको delay करना है उतना time आप इसमें mention कर सकते हैं 2 seconds ती मैंने यह 5 seconds का delay किया है यह 3 seconds का किया है और 5 seconds का आप चाहने तो इसका 60 seconds का है ज्यादा भी कर सकते हैं पर आपकी जो भी requirement है, उसके according, अब मैं आपको program run करके दिखाता हूँ, कि इस तरीके से time delay काम करेगा, सबसे पहले क्या होगा, ये line print होगी, demo of time delay in the python language, उसके बाद 2 second के लिए sleep आएगा, उसके बाद में ये one line print होगी, जिसमें दिखायागी, after 2 second क्या print होगा, उसके बाद waiting period क statement print होगा, ये immediate print होगा, ये इसके बाद 5 second के लिए ये फिर से five second delay का message print करेगा, उसके बाद 3 second का post लूँगा, और उसके बाद में फिर से मैं statement print करूँगा, 5 second के लिए, फिर 5 second का wait करके, finally 5 second का done करके, हम बहार exit करेंगे, इस exit से loop close हो जाएगा, और हम लोग बहार आजएँग चलिए दोस्तों मैं यह program run करके दिखाता हूँ, देखिए यह मैंने run किया और यह शुरू हो चुका है, इसको प्राइब उर्पर कर देता हूँ, आप देख सकते हैं, देखिए 2 second का wait फिर 5 second का wait हो रहा है, now exit कर रहा है, और यह 5 second के बाद statement print करके exit कर दिया, देख सकते हैं जि यह उसी तरीके से काम किया है, फस्त यह एक demo statement पर किया, उसके बाद 2 second का pause लिया, फिर इसके बाद में 5 second का wait किया, और फिर 5 second के delay पे इसमें print किया, और इसके बाद में 5 second wait करके exit हो गया, आपको फिर से दिखा रहीता हूँ, तक आप देख सके हैं, कि रिली काम कर रहा है, मैं दुबार से run किया, अब देखिए यह वेटिंग पिरेड में है, 2 second के बाद print हुआ, 5 second का wait, 5 second के बाद में print किया, फिर से वेटिंग statement, अब यह 5 second का wait second करके exit लेगा, exit statement प्रिंट करके बाहर आद, तो आपने देखा किस तरीके से यह time.sleep method काम कर रहा है, यह करने के how to make time delay in python language, python language में time delay किस तरीके से हो सकता, यह मैंने आज आज आपको demo करके दिखाया, अगर आपको video पसंद आया है, तो like कीजे, और मेरे चैनल को subscribe भीजे, मिलते हैं दोस्तों जल्दी एक next video में कुछ नहीं सेख सेखने के लिए, जैने बाद.